साथियों, नमस्कार, स्वागात आप सभी का, आप सब क्याबने चल दा साइंस टॉप में, आज हम दा साइंस टॉप में, आपने हिस्ट्री सीरीज में एक निया टॉपिक लेका है, जिसका नाम मारा वैदिक संस्कृति, जो भी एक जामनिशन्स दो कॉंपिशन्स होते हैं, उनमें एक निया कोशिन ऐसे पक्का बनता है, जो इसको पूरा देखेगा, और आकार आपको हमारे वीडियो पसंद आता है, इसको पहले लाइक करते हैं, आई स्टाइट करते हैं, पूरु वैदिक या रिग वैदिक संस्कृति का काल किसी माना जाता है, ए, पंद्रो सो इ पूरु से एक जार इसा पूरु के बीच के समय को, आई हम अगला कोशिन देखते हैं, आरे सब्द का साब्दिक अर्थ है, ए, वीर्या योद्धा, बी, यग्यकरता या पूरुहित, सी, स्रेस्ट या कुलीन, और डी, विद्वान, तो जो आरे सब्द का साब्दिक अर्थ है, हमारा क्या है, स्रेस्ट या कुलीन, आई एकला कोशिन देखते हैं, इन में से किस फसल का ज्यान वैदिक काल के लोगों को नहीं था, ए, जो, बी, गेहू, सी, चावल, और डी, तंबाकू, तो इसका से इन सरमार हो जाएगा, तंबाकू, क्योंकि तंबाकू के साक्षय तो जो वैदिक गणित है, इसका जो सबसे मात्पूर सुत्र माना जाता है, वो आपका माना जाता है, सुल्व सुत्र को, आई एगला कोशिन देखते हैं, किस वैद में प्राचीन वैदिक यूद की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है, ए, रिक वेद, बी, यजुर सुल्वेद, सी, अथरवेद, और डी, सामवेद, तो जो वैदिक यूद की संस्कृतिक बारे में जो जनकारी मिलती है, वो मिलती है, हमें सबसे रिक वेद से, आई एगला कोशिन देखते हैं, भारत के राजचीन में परिप्त होने वाला सब्द सत्यमी हो जाते, किस उपन परिख उपनिशर, मुंटक उपनिशर, B, कंट उपनिशर, C, इश उपनिशर, और D, ब्रेदरकणायक उपनिशर, जिसका सईन्सर मार क्या हो जागा, समंडुक उपनिशर, यहीं से हमारा सब्दिमे जाते लिया गया है, आई एगला कोशिन देखते हैं, रिग वेदिक आर मुख्य व्यरसा, यहारा क्या था, वश्युपालव था, और यह गाय को ही अपला मुख्य धन मानते थे, आई एगला कोशिन देखते हैं, भारती संगीत का आधिगरंत कहा जाता, A, डिगवेद, B, उपनिशर, C, यजरवेद, और D, सामवेद, तो भारती संगीत का जो प्रधान ग्रंथ है, A, महाबारत, B, स्रीमत बगवद गीता, C, गीत कोविन, और D, इनमे सुकोई ने, तो यह क्रिश्न भक्ती का प्रधान ग्रंथ पाना जाता है, वो माना जाता है आपका स्रीमत बगवद गीता को, आई एगला कोशिन देखते हैं, रिगवेद में संप अधिका प्रमुक धन माना जाता है, वो माना जाता है आपका गोधन से, ठीके, अग्यया एगला कोशिम देखते हैं, रिगवेद के किस मंडल में सुध्र का उप्योग पहली बार मिलता है, A, सात्वे मंडल में, B, आट्वे मंडल में, C, नवे मंडल में, और D, आपका दस मंदल में तो जो आपका शुद्र सब का पहली बार रुपयोग मिलता है वो मिलता है आमें दस्वे मंदल में वो भी पुरिश्रुक्त में आए अगला कुशन देखते हैं पुराणों के संक्या कितनी है A 18, B 19, C 20 और D 18 तो जो पुराणों के संक्या वो अठारा है आए अगला कुशन देखते हैं व्यादिक धर्म का मुख के लक्षन इनमें से किसकी उपासना था A प्रकृति, B पशुपति, C देवी माता और D द्रिमोर्ती तो व्यादिक धर्म का जो मुख्य लक्षर था वो प्रकृति पूजा था क्या था हमारा प्रकृति पूजा आए यह मगला कुशन देखते हैं किस देवता के लिए रिग वेद में पुरंदर सब्द का पुर्योग हुआ है यह किया जया A इंद्र, B अगनी, C वरोन और D सोम तो जो पुरंदर सब्द का पुर्योग बलता है वो मिलता है देवता इंद्र के लिए जिने किलो को जीतने वाले बोला जाता है आई एगला कोश्चन देखते हैं आरे भारत में बाहर से आये और सरप्रतम बसे थे A समावट में, B पंजाब में, C प्राग जोतिसपुर में और D पांचाल में तो जो आरे भारत में बाहर से आये थे तो आके वो पंजाब में बसे थे हाई एगला question देखते हैं वेदो को आप परुषे क्यों कहा जाता है आप परुषे A. क्योंकि वेदो की रशना डियोतार द्वारा की गई B. क्योंकि वेदो की रशना परुषो द्वारा की गई C. क्योंकि वेदो की रशना डियोतार द्वारा की गई आई एकला कुश्शन देख्टे हैं वैसायसिक धर्शन के प्रतिपादाक है A. कपिल, B. उलू क्या कड़, C. आक्षपाद गौतम, D. तंजली तुर्टे वैसायसिक दर्शन है इसके प्रतिपादक आपके उलू क्या कड़ाद को माला जाता है आई एकला कुशन देखते हैं मिमानसा या पूर्व मिमानसा दर्शन के प्रतिपादक है A. जैमिनी B. बदरायर C. कपिल D. गौतम तो मिमानसा या जी पूर्व मिमानसा दर्शन के प्रतिपादक माना जाता है वो माना जाता है आपके जैमनी को किसको जैमनी को जैम खाते हैं जैम जैमनी किसके है कि मिमानसा के आई एकला पुशन देखे हैं वेदान्त या उत्तर मिमानसा दर्शन के प्रतिपादक है वेदान्त या उत्तर मिमानसा दर्शन के प्रतिपादक है ए जैमनी बी बद्रायन सी बुद्ध और डी और वास से बद्राण को रिट कर लिजेगा थीक है आई यह मगला कोश्चन देखते हैं तो जो आपका दसराज युद्धता माना जाता है कि यह आपका पुरुष्णवी नजी के किनारे पे डड़ा गयाता है आई एगला कोश्चन देखते हैं गात्री मंत्र डेवी सवित्र को संभोधित है किस पूस्तक में मिलता है तो जो आपका गयात्री मंत्र है यह आपका रिग्वेट में मिलता है आई एगला कोश्चन देखते हैं न्याय दर्शन को परचारित किया था ए चरवाक ने बी गौतम ने सी कपिल ने और डी आपका जैमनी ने तो जो न्याय दर्शन की बात की जाती है, तो न्याय दर्शन दिया था हमारे मारशी गौतम ने, किस ने दिया था आपका, मारशी गौतम ने, आई एगला कुशन देखते हैं, प्राचीन काल में निस्क से जाने जाते थे, A. स्वन आभूशन, B. गाएं, C. तामवे के सिक्क और D. चान्दी के सिक्के, तो निस्क कहा जाता था आपका स्वन के आपकुशनों को, आई एगला कुशन देखते हैं, योग दर्शन के प्रतिपादक अपते हैं, ये तो करी लेंगे आप, A. पतंजली, B. गौतम, C. जैमिनी, और D. संकराचारे, तो योग दर्शन के प्र पतंजली माने जाते हैं, आई एगला कुशन देखते हैं, ओपनिशद पुस्तके हैं, A. धर्म पर, B. योग पर, C. विदी पर, और D. दर्शन पर, जो ओपनिशद है, वे विदान या दर्शन की पुस्तके मानी जाते हैं, आई एगला कुशन देखते हैं, आरंडिक वैद इसमें सिंद्व यदिक का उपयोग बहुत बार माना जाता था आए अगला कुशन देखते हैं वैदिक नदी कुभा जीसे काबूल कहते हैं का स्थान कहा निल्धारित होना चाहिए तो करी लें गया पफिलसे फिर भी A, अफगानिस्तान, B, काशमीर, C, चीनि- तुर्किस्तान, चीन- तुर्किस्तान में और D, पंजाब में तो जो काभूल या जिसको कुंभा या कुंभा कहते हैं ये अफगानिस्तान में इसका माना जाना चाहिए मुद्धरिक से अधिक आपके संघ्र नियाए दरें और इसीतर जो आपका और न्याय दर्शन है न्याय दर्शन का जог प्रति पादक माना जाता है वो माना जाता ह aumento को तो आपने लगाद देखा है गवोות ब्र वात जाता है प्र से और जो पूर मिमानसा इसको हम किवल मिमानसा भी कहते हैं तो मिमानसा हम बहुत जैम खाते हैं तो याद देखेगा मिमानसा के कौन है आपके जैम मतलब जैमनी तो जैमनी के कौन है आपके मिमानसा जिस तरह आपको याद हो जाए ठीक है एकला कुशन देखें कर्म का सिध्ध वो माना जाता है कि आपका वो मिमांसा से संबंदित है। किस आपका मिमांसा से? आग एगला कोश्न देखते हैं चरक संगीता नामक पुस्तक किस विशेय से संबंदित है? A. अर्षास्र B. राजनीती C. चिकितसा और D. धर्म तो चरक के नाम से इतने hospital बन गए कि आप correlate कर लेंगे चरक संगिता जो आपका चिकित्ता से संबंदित है आई एकला question देखते हैं यग्य संबंदि विदि विधानों का पता चलता है ए अधिक वेट से बी ब्रामण घंतों से सी शाम वेट से और डी यजुरुवेट से तो जो आपका यग्य संबंदि बाते की जाती है बाते की जाती में यजुरुवेट से यह से यग्य यह से यजुरुवेट इनसे आप correlate क तो देखाएगा कि जो व्यादिक यूग में जो प्रस्लित लोग पर यह पुड़ा ली थी वो क्यात जाती गढ़ा तंत्र थी अगला कुश्चन देखते हैं तो जो आपका भारती दर्शन की आरंबिक विचारधारा ए सांखे दर्शन देखते हैं मारश कपिल यह कपिल मुनी आए अगला कोशन देखते हैं किस वेद में जादूई माया और मश्यकर जादू टोना की बारे मिलता है आपका जादू टोना से संबंदित है वह आपका कौन सा है अधरवेध याद रिक्वेध करेंगे तो अधरवेध कोईसा मिलेगा अर्थ मिलेगा तो समझे अधरवेध की बात करते हैं तो कि और यह अगला कोशन देखते हैं या प्राचिनतम संस्तास को विदत बोलते हैं क्या बोलते हैं विदत ठीक है तो आप्शन हमाने क्या आप्शन सी विलकुल सही है आई अगला कुशन देखते हैं विदिक युग में यौ कहा जाता था यौ ए गेहों बी चावल सी जौ और डी इने से कोई ने तो हम जौ कोई यौ कहते हैं आई एगला कुशन देखते हैं प्राचिंतम व्याकर अस्टाध्याई के रश्नाकार है ए गौतम बी कपिल सी पतंजली और डी पाणि तो आपके पाणिन थे इन्हें यहम अस्टाध्याई का रश्नाकार मांते हैं क्योंकि एक व्याकर ग्रंत हैं एकला कुशन देखते हैं आदिकाव्य की संग्या किसे दी जाती आदिकाव्य वोल लाया है ए महाबारत बी ए रमायण बी महाबारत सी गीता और डी भागवत तो जो रमायण है इसे हम आदिकाव्य कहते हैं एकला कुशन देखते हैं प्राचिन्तम पुराण है ए मतस्य पुराण बी भागवत पुराण सी विष्णु पुराण और डी वायु पुराण तो जो सबसे प्राचिन्तम पुराण माना जाता है वो माना जाता है हमारा मतस्य पुराण को किस पुराण को आपका मतस्य पुराण ठीक है आज जो मगल सबसे प्रधान देवता की पहचान किजिए जिसकी स्टुकी में 250 250 स्लोकों या सुक्तों कहा सकते हैं सुक्तों की रशना कि गई थी ए इंद्र वी अग्नी सी वरुड और डी सुरि तो देवता इंद्र के लिए आपको 250 सुक्तों की रशना कि गई थी और यागला question देखते हैं किस रशना में नारी को सुरा और पासा के साथ तीसरी प्रमुक बुराईये करोप में शामिल किया गया तो जो आपका सुरा और पासाक के साथ जो तीसरा बुराई माना गया है वो मैत्राणी संगिता को तो यहां से आप मैत्राणी समझ जाए जाए जो दुसमन बोले नारीकों आपका मित्र होए नी सकता है तो आए अगला कुशन देखते हैं तीन रिण में सामिल नहीं हैं तो आपका विवास चुटि प्राशीन काल से हो रहा है तो सबसे प्राशीन आपका वेद कौन सा मारा रिगवेद्ट याद रिखेगा कि विवास अंसकार का वड़न करना वन प्रतम जो विवास सुप्ष है किसे लिए आपका रिगवेद्ट से आईए मगला कोशन देखते है रित या प्राकृतिक संतुल स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को रितश्य गोप कहा जाता है ए इंद्र, बी वरूर, सी, सूरी और बी आपका विश्णूर तो माना जाता है कि जो देवता वरूर है यही आपका प्लाइमेट को चेंज करते है मतलब वन मतलब हवा के देवता समझ जई है कि इन्हें या मरितश्य गोप कहेंगे ठेक है एकला कोशिन देखते है मनुस्मृति, मुख्यता, संबंदित A. समाज व्योस्ता से B. कानून व्योस्ता से C. राज्यक कारपद्दत से D. अर्थसास्र से तो जो आपका मनस्मृति माने जाती है वो समाज की व्योस्ता से माने जाती है आई अगला कोशिन देखते है गात्री मन्ति की रश्णा किस ने की थी? A. वसिस्ट B. विश्वामित्र C. इंद्र D. परिक्षित तो जो गात्री मन्ति की रश्णा थी वो आपका विश्वामित्र में की थी आई अगला कोशिन देखते हैं अवेस्टा और रिग्वेद में समानता है अवेस्टा किस स्थेत्रे से संबंदीत है A. भारत B. इरान C. आपका इस्राहिल D. मेस्रिट तो अवेस्टा को जंदा वेस्टा भी कहते हैं यह हमारा इरान देश संबंदीत है आई एकला कोशिन देखते हैं रिग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अवेस्टान के साथ आरियों के संबंद का सूचक है A. अश्किनिवी B. प्रुषणी C. कुभा या कुर्म और D. विपार्ष या सतुब्री तो जो आपकी अफगानिस्तान से कुर्लेट करने के बार जबी आ जाए समझेगा कुभा, कुर्म या काबुल लदी यही उसका सूचक है आई अगला कोशिन देखते है निम्विकित में से किसे भारती प्रमानुबाद का जनक कहा जाता A. महर्षी कपिल B. महर्षी कडाद C. महर्षी पतंजली B. इनमें से कोई नहीं तो हमारे कडाद की बात की जाए महर्षी कड की बात कडाद करते है सबसे चोटा पार्टिकल करण को बोला है आए अगला कोशन देखते हैं सत्पत ब्राम्माण से संबंदित राजा विधिह माधाओ से संबंदित रिशी थे तो विधिहरासे संबंदित के वो कौन थे आप का रिशी गौतम रहुगण आई आम अगला कोशन देखते हैं निम्रिकित में से किस ग्रंत को सत्थ सास्त्री संगिता के नाम से जाना जाता है तो जो आपकी महाभारत है इससे हम सत्थ संगिता के नाम से जानते हैं इसका पुराणा आपका जैस संगिता भी मिल जाएगा आपको बहुती जगाओं पर आई एकला कोशन देखते हैं भगवत गीता मूलता महाभारत के किस पर्व का हिस्सा है द्रून पर्व, अनुशाशन पर्व, सी सांती पर्व और दी भीस्म पर्व भगवत गीता है वो मूलता भीस्म पर्व का ही एक छोटा सा भाग है आई ये बगला कोशन देखते हैं